प्रेरणादायक कहानी। एक गरीब मछुआरा। एक गांव में एक गरीब मछुआरा रहता था, जिसका नाम रामू था। वह अपने पिताजी के साथ रहता था और उनकी आर्थिक स्थिति बहुत ही कमजोर थी। उनके पिताजी के पास केवल एक छोटी सी नाव थी, जिसके साथ वे अपने परिवार का पेट पालते थे। रामू बचपन से ही मछली पकड़ने का काम करता आया था। धीरे-धीरे उसने मछुआरे की कला में कुशलता प्राप्त की और वह एक अच्छा मछुआरा बन गया। लेकिन उसके पास एक समस्या थी, उसकी छोटी सी नाव बहुत ही पुरानी और टूटने की स्थिति में थी, वह कभी भी सुरक्षित नहीं थी। एक दिन रामू ने अपनी नाव को समुद्र में ले जाने के लिए फिर से नाव में सवार हो गया। वह नदी के किनारे बड़े समुद्र की ओर चल पड़ा, लेकिन आधा रास्ते में ही उसकी नाव टूट गई और उसकी कोशिश करने के बावजूद वह समुद्र में गिर गया। रामू बहुत डर गया, क्योंकि उसकी नाव के बिना वह समुद्र में डूब जाएगा और मर जाएगा। लेकिन वह निराश नहीं हुआ और संघर्ष करने के लिए तत्पर रहा। उसने अपने दिमाग का उपयोग करके एक विचार सोचा। रामू ने अपने नाव के टुकड़े को एकत्र किया और उन्हें एक दूसरे से बांध दिया और वह समुद्र में डूबने से बच गया। जब तूफान समाप्त हुआ और समुद्र शांत हो गया, तो रामू वापस अपनी नाव में बैठा और गांव वापस चल दिया। उसकी साहस और निरंतर प्रयासों के बाद उसने न केवल अपने को सुरक्षित रखा, बल्कि वह मछलियां बाजार में बेचकर अच्छी कमाई करने में भी सफल रहा। कहानी से सीख। धैर्य, संघर्ष और नई सोच की आवश्यकता होती है जब हम अपने संकटों और चुनौतियों का सामना करते हैं। रामू ने अपनी नाव के टुकड़ों को उपयोग करके नई रणनीति बनाई, जिससे उसने अपने सपनों को पूरा करने का रास्ता ढूंढ लिया। यह हमें यह दिखाता है कि हमें हमारी सामरिक स्थिति को प्रबंधित करने के लिए अपने विचारों का उपयोग करना चाहिए और अगर हम मेहनत और समर्पण के साथ काम करें तो हम किसी भी मुश्किल में सफल हो सकते हैं।